दोस्तो नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं गुरूजी ओफिशिल और इस वीडियो में हम लोग डिसक्स करने वाले हैं एक बहुत ही इंपोर्टेंट अपडेट पर एक बहुत ही इंपोर्टेंट इशू पर और ये अपडेट और इशू जो रेलेटेड है बो है MP Teachers Recruitments related अभी आप देख रहे हैं कि मदिप्रदेश की सिक्षक भरती प्रक्रिया में कई प्रकार की अलग-अलग बिशंगतियां देखने को मिल रही हैं जैसे कि हम बात करें OBC Reservation का इशू बहुत ही ज्यादा प्रकर तरीके से सामने आ रहा है लेकिन यहां पर EWS की साथ जो गडवड़ी की गई है उसको कोई ध्यान नहीं दे रहा है अभी हाल ही में मानिए ग्रहमंत्री जी से इस मुद्दे पर मुलाकात की गई है मानिये जो समाने बर्ग कल्यान आयूग के अध्यक्ष है । इन सभी टॉपिक्स पर हम लोग डिसकर्स करेंगे और मेन ज है वहां का भी आपको example देंगे कि वहां पर क्या qualifying markths रखे गए और मधिय परदेश में क्या qualifying marks हैं तो चली हम लोग सबी तथ्थίों के साथ यहां पर इस वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों यहां पर आप सबसे पहले हम आपको वो प्रूफ दिखाएंगे जो की अन्य राज्यों में EWS बर्ग के लिए अपनाया जा रहा है जो नियम अन्य राज्यों में अपनाया जा रहा है लेकिन मध्य प्रदेश के अंदर एक दूसरा ही नियम अपनाया जा रहा है दोस्तों यहां पर अगरम ब परिक्षा में नियूंतम अहरकारी अंक केतने रखे गए हैं यहां पर हम लोग बता रहे हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं कि अनारक्षित बर्ग आर्थिक रूप से कमजोर बर्ग आने पिछड़ा बर्ग तता अनुसूचे जाती अनुसूचे जन जाती के अभ्यरतियों को प्रश्णगत परिक्षा के विश्यवारक लिखित परिक्षा है तो उत्राखंड लोक सिवा आयोग परिक्षा परिणाम निर्मान प्रक्रिया नियमवली दुहचार बारा तेरा चौदा और पंद्रा में जो तृतिय शंशुधन किया है एवं सूला चतुर्थ संशुध अधन के द्वारा निर्धारित निमनलिकित नियूंतम और अंक प्राप्त करना अनिवारे हैं यह यहां पर इसमें कहा गया है आरक्षण की स्रेणी आप देख सकते हैं अनारक्षित में 45% आर्थिक रूप से कमजोर बर्ग को 40% उत्राखंड अन्य पिछला बर्ग स्रेणी को आर्थिक रूप से कमजोर बर्ग के समान ही मान के 40% नंबर लाना यहां पर अनिवारे हैं पात्र होने के लिए एक और उधारन हम आपको यहां पर दिखा दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं यह राजिस्थान सरकार का यह निर्णे है यहां पर आप देख सकते हैं 16 2020 का यह निर्णे है और इसमें क्या जो है यहां पर कहा गया है उस पर मैं आपको discussion करके बताता हूं तो यहां पर आप देख सकते हैं NCTE नई दिल्ली द्वारा जारी देशा निर्देश में क्या कहा गया है यहां पर हम लोग discuss कर लेते हैं तो यह देखिए रीट के लिए य NCTE की guideline की follow किया गया है तो NCTE की guideline मानने के बाद भी यहां पर जो है आर्टिक रूप से कमजोर बर्ग के लिए 55% यहां पर रखा गया है और जो है यहांपर OBC के लिए जो है सेम 55% ही रखा गया है तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं कि सामान्य अन राख्षित के ल आर्थी ग्रूप से कमजोर बर्ग के लिए 55 रखा गया है और यहां पर अलग-अलग से लिडियों के लिए अलग-अलग रखा गया है यह एंसी टी की गाइडलाइन के अनुसार ही है दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं टीटी में और यह रीट परिक्षा जो कि अभी होन अलग है यह डव्हयos को जो नियम है इक ही बिल आया था इसको नियम कानून एक ही बनाए देश के लिए और अलग-alग राजयों में अलग-alग तरीकेे से यह नियम अपनाया जा रहा है तो कहींना कहीं इसे जो जो नुक्सान हो रहा है वो अभ्यरतियों को ही हो रहा है क्योंकि यहां पर अगर हम देखें तो आने पिश्टा अभरग को 75 नंबर में पास किया जा रहा है जबकि एकोनॉमिकली वीकर सेक्षिंस के लोगों को बहीं 90 नंबर लाना जब जो सामाने बर्ग के सामान है अनिवारे है तो यहां पर जो है मेन हमारा जो इशू है वो यही है कि EWS रेनी के जो भी अभ्यरतियां उनको 75 में पास किया जाना चाहिए तो दोस्तो इस संमंद में अलग-अलग बिधायकों के द्वारा अलग-अलग जन्प्रतिनीदियों के द्वारा सरकार को अब गत कराया जा चुका है और कराया जा रहा है वरतमान में और अभी तक सरकार ने इस पर कोई उचित निर्णे नहीं लिया है यहां पर आप देख सकते हैं पारश चंद्र जैन जो की विधायक हैं उज्जैन उत्तर के उन्होंने यहां पर मानिय मुख्यमित्री जो को पतर लिखा था जो की बाइस पांच 2021 को लिखा था और उन्होंने तो मुत्तीन अंकों में छूट प्रदान की गई है जो की सलंगन विज्यापन में उल्ले कित है और नेट की अगर हम बात करें तो यह EWS में SCST OBC के समान रियायते प्रदान की गई है भरस सरकार द्वारा एक सु तीनमा संबिदान संसूर्द नदीनियम 2019 में इस्पस्ट उल 1819 में EWS को आरक्षन तो SCST OBC के समान दिया गया है परन्तु आरक्षित बरगों के समान रियायते प्रदान नहीं की गई है तो यह बेसिकली दोस्तों यहां पर एक बहुत बड़ा इशू है जिसको पारश चंद्र जैन जी ने उठाए था और अभी तक गवर्मेंट ने मान प्रदेश उच्च माधमिक सिक्षक भरती 2018-19 में EWS परिक्षारतियों को SCST OBC रिक्षेत बरग की समान नियूंतम उत्तिन अंकों में शूट प्रदान करने की संबंद में उन्होंने कहा था और उन्होंने कहा था वही जो फैक्ट्स जो हमने यहां पर डिसक्स किये राजस् पिछडापन है तो यहां पर सभी की सभी जो भी मांगे हैं वो यहां पर रखी गई थी कहने का आर्थ यह है कि पिछडा बर्ग जो माना जाता है आर्थिक पिछडापन जो समिधान शंशोदन अधीनियम में कहा गया है उसमें EWS को वो सभी समिधाएं दी जानी चाहिए औ दोस्तों इसमें एक और पत्र EWS आरक्षण संग मद्यप्रदेश की तरफ से दिया गया और हम यहां पर डिसकस इसमें एक अन्य पत्र सुखदेव सिंग सिखावत गोगा मेडी राश्ट्री उपा अध्यक्ष है राश्ट्री राजपूत करनी से ना कि उनके द्वारा भी म आने मुख्यमंत्री जी को लिखा गया है मद्यप्रदेश की पूर मुख्यमंत्री कमलनाज जी के द्वारा भी यह पत्र लिखा गया है हाला कि उनकी समय में यह नियम जारी हुए थे उनको ध्यान रखना चाहिए था कि EWS के लिए क्या नियम बनाने चाहिए और इस अच्छे हैं उनसे भी मुलाकात की गई है और उनको भी ग्यापन दिया गया है उन्होंने भी हमारी मांगों को विस्तार से सुना है और उन पर प्रतिक्रियत देने का उन्होंने आश्वाशन दिया है यहां पर मानिये बिश्वास सारंग जी से भी मुलाकात की गई है उन् से मुलाकात की गई हैं यहां पर आप देख सकते हैं उनसे भी मागें रखी गई हैं तो दोस्तों कहने का अर्थ यहीं है अंत्मे में यहीं कहूंगा कि जब अलग-अलग सिक्षक पात्रत परिक्षाओं में नियम एक समान है कि आपको EWS को OBC या SCST के समान ही आरक्षन का लाव आपको देना है तो यहां पर आपके इस प्रकार से इस प्रकार के आरक्षन का को सामानी बर्ग के समान मान सकते हैं जबकि EWS एक आरक्षित बर्ग है और इस बर्ग के लोगों को यहां पर आरक्षन की जो बास्तविक सुविदा है व हमें EWS बर्ग को OBC के समान पातरता अंग प्रदान किये जाएं और यहां पर वो कई अलग अलग जो है जन प्रतिनितियां उनसे मिल चोके हैं और EWS का बर्तमान में क्वालिफाइंग मार्ग सामाने स्रेणी के बराबर 90 जो की 60% होता है रखा गया है और यह सब पिछली सरकार की गलतियों की बज़े से हुआ है अगर हम बात करें इसी क्रम में EWS अभ्यासी संग बर्तमान नवन्युक्त सामाने बर्ग कल्यान आयोक की अध्यक्ष सिप चौबे जी से भी मिला है उन्होंने भी इस बारे में जो है डीटेल डिसकुशन किया है इसके अलाबार राज्ट के बराबर 75 नमबर यानि की 50 प्रतिशत करने पर पत्र जारी किया है और मुख्यमंत्री जीशन निवेदन किया है तो दोस्तों यहां पर सभी EWS संग के जो भी अभ्यरती है और जो भी EWS बर्ग से आते हैं उनसे मेरा अनुरोद रहेगा और उन सब का हम सरकार से अनुरोद चाहिए और जिससे की यह जो बिसंगती है इसको दूर किया जा सके हजारों हजार अभ्यरतियों के भविश्य को बरवाद होने से बचाया जा सके अरक्षण की भेट चल रहे युवा जो की अभ्यरती है उनको निराशा हाथ ना लगे तो यहां पर मेरा अनुरोद रहेगा आपसे इस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें जिससे की सरकार तक यह वीडियो अवस्य पहुंचे इस वीडियो को देखने के आपका बहुत धन्यवाद थैंक यू थैंक यू बेरी मिच